हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे होंगे और अपने एग्जाम की तैयारी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। आज आपके सामने है Retail Management का Question paper है। इससे पहले आपको जितने भी आपके सब्जेक्ट है, जैसे कि INCOME TAX का है, फाइनेंशियल मैनेजमेंट का है, सॉरी मैनेजमेंट अकाउंटिंग का है, ठीक है, बिजनेस इन्वायरमेंट है, फंडामेंटल ऑफ इंश्योरेंस है, और आपके साथ साथ और आपका बिजनेस इन्वायरमेंट फिर 2021 का, 19 का, 20 का सभी Question paper आपको मिल चुके होंगे आपके ही चैनल Question paper पर, राइट। आज हम करने वाले हैं हमारे Retail Management का 2022 का Question paper, ठीक है, और साथ में 2021 का भी करेंगे, बट पहले 2022 का करेंगे, then फिर आपको कंपैरिजन करने में इजी हो जाएंगे कि 2022 में जो क्वेश्चन आए थे क्या वो 2021 में भी आए थे, तो इससे थोड़ा सा एस्टिमेट हो जाएगा कि 2022 वाले क्वेश्चन फिर हमारे 2023 में भी आएंगे। वैसे मैं, मैंने जितना ऑब्जर्व किया है मोस्टली 50% आपका जो Question paper है as it is next year आता है। देखते हैं क्या आया हुआ है। और पिछली वीडियो के अंदर मैंने थोड़ा सा एक्सप्लेन नहीं किया था किस तरह से पेपर को अटेम्प्ट करना चाहिए, कितनी टाइम मैनेजमेंट कितने के अंदर रखना चाहिए, ठीक है। अब की बार मैं आपको इसकी भी हेल्प प्रोवाइड करूंगी, कितनी स्ट्रैटेजी आपको लेकर चलनी चाहिए, ठीक है। देखो 2022 का है, रिसेंट है, Retail Management है, BC 606 है। आपको 3 घंटे दिए जाएंगे और 3 घंटे के अंदर आपको 80 नंबर का पेपर करना है। 3 घंटे दैट मीन्स 180 मिनट्स, 180 मिनट्स के अंदर आपको 80 नंबर का पेपर करना है। देखो मेरे को पता है इसके अंदर आपको 5 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, ठीक है, और जो पहला क्वेश्चन है वो 20 नंबर का है, बाकी बचे 15-15 नंबर के हैं, ठीक है। तो इन 15-15 नंबर पर आपको क्या करना है, 25 से 30 मिनट लगानी है, ज्यादा नहीं कह रही, 25 से 30 मिनट लगानी है, ठीक है। अगर आप 30-30 मिनट भी लगाएंगे तो यहीं पर आपको 2 घंटे पूरे हो जाएंगे, that means one eight one, uh, one twenty minutes complete हो जाएंगे। बाकी बची 60 मिनट, तो इस वाले क्वेश्चन के ऊपर केवल और केवल 30 से 35 मिनट लगानी है, ठीक है। बाकी बची पंद्रह, पंद्रह पच्चीस मिनट जो है आपको क्या देखना है कि कहीं कोई क्वेश्चन रह तो नहीं गया, थोड़ा सा इसको डेकोरेट भी करना है Question paper को। अभी कहोगे डेकोरेट का मतलब क्या है यहाँ पर, देखो अब जब यहाँ पर आप कोई भी क्वेश्चन स्टार्ट करते हो तो आप किस तरह से करते हो, सीधा ऐसे theory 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 लिख देते हो, जिससे क्या एग्जामिनर भी क्या है इतने सारे पेपर चेक करता है, थ्योरी पढ़ पढ़ के नॉर्मल सी बात है वो भी थोड़ा बोर हो जाएगा। अपने एग्जाम को, अपने जो पेपर को थोड़ा सा इंटरेस्टिंग वे में बनाने के एग्जामिनर थोड़ा देखते ही आपको नंबर दे, तो वो जो ट्रिक है मैं आज आपको बताऊंगी साथ में, ठीक है। तो सबसे पहले हम 4-4 5-5 नंबर के क्वेश्चन देखते हैं, फिर उसकी स्ट्रेंथ देखेंगे कि कितना आपको लिखना होगा।
सबसे पहले यहाँ पे देखो फोर फंक्शंस दे रखी हैं Retail Management के, वो आपको एक्सप्लेन करना है कि Retail Management के चार फंक्शन को एक्सप्लेन करना है, ठीक है। Purpose of the retail planning, retail planning की पर्पस क्या होता है? देखो हर एक चीज की हम कोई ना कोई किसी भी चीज की प्लानिंग करते हैं। जब हम कोई रिक्रूटमेंट करते हैं, एचआरएम के अंदर हम क्या पढ़ते हैं, रिक्रूटमेंट करते हैं, सिलेक्शन करते हैं, ट्रेनिंग करते हैं, डेवलपमेंट करते हैं, अ, अप्रेजल करते हैं परफॉर्मेंस की, तो उन सब के अंदर हम प्लानिंग से स्टार्ट होते हैं। तो इसका पर्पस पूछा हुआ है, तो रिटेल के अंदर भी प्लानिंग की जाती है, उसका पर्पस क्या है वो आपको एक्सप्लेन करना है। अब देखो ये चार नंबर में पूछा हुआ है, तो सबसे पहले चाहे वो चार में पूछा हुआ है या पंद्रह में पूछा हुआ है, बस दो नंबर को छोड़ के, तो अगर दो नंबर में है तो आपको केवल पाँच से सात लाइनों में लिखकर आपका क्वेश्चन क्लोज कर देना है। ये नहीं है कि आप पूरी रामगाथा लिखोगे, नहीं, बट आपकी डिफरेंट देखो डी यूनिवर्सिटी और एमडी यूनिवर्सिटी के अंदर दो दो नंबर में क्वेश्चन आते हैं। बाकी जो यूनिवर्सिटी है जैसे कि के यू के, C R S U, C D L U, C B L और जी जे यू यूनिवर्सिटी, इन मोस्टली यूनिवर्सिटी के अंदर क्या होता है आपको इसी तरह का पैटर्न मिलता है, है ना। तो इसके अंदर क्या करना है आपको, सबसे पहले इंट्रोडक्शन लिखना है, ठीक है, तीन से पांच लाइनों का इंट्रोडक्शन लिखना है, ठीक है। उसके बाद आपको मीनिंग लिखना है, देन उसके बाद जो मेन कंटेंट है आपका वो लिखना है। अब यहाँ पे मेन कंटेंट क्या पूछे, फोर फंक्शंस पूछे हुए हैं, तो फंक्शंस यहाँ पर क्या होने वाले हैं, इसका मेन कंटेंट रहने वाला है कि इसके चार फंक्शन को आप एक्सप्लेन करोगे। देन उसके बाद क्या करना है आपको, कंक्लूजन लिखना है, ठीक है। इस तरह से क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है और इसके ऊपर केवल आठ से दस मिनट दे, दोगे या फिर सात से आठ मिनट दोगे। स्पीड स्टार्टिंग से ही, मतलब स्टार्टिंग से ही रखना, ये नहीं होना चाहिए कि आप स्लो स्लो में करते जा रहे करते जा रहे हैं, टाइम बिल्कुल जल्दी निकलेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, discuss the store layout. Store layout क्या होता है वो आपको एक्सप्लेन करना है। चूज ऑफ द लोकेशन, जब भी आप रिटेल, अ, रिटेल स्टोर के बारे में बात, बात करते हैं, Retail Management के Question paper के बारे में बात करते हैं, तो वहां पर जब भी हम अपने सामान को सेल करते हैं तो वहां पर लोकेशन को सेलेक्ट करना एक बड़ा टास्क होता है कि कहाँ, कहाँ हमारी लोकेशन होगी, कहाँ हम अपने सामान को सेल करेंगे, ठीक है। तो, अ, चॉइस ऑफ लोकेशन जो है वो आपको एक्सप्लेन करना है, चार नंबर पांच नंबर के अंदर है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है सेकंड क्वेश्चन, जो कि पंद्रह पंद्रह नंबर के हैं। ये क्या है, what do you mean by the retailing, retailing क्या होता है, और discuss the importance of the retailing, importance क्या है रिटेलिंग की। देखो जिस तरह से मैंने फिफ्थ सेमेस्टर के अंदर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज लेके आई थी, इसी तरह से यहाँ पर इन सभी सब्जेक्ट्स की इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज जल्द ही आएगी, ठीक है। सो उन वीडियोस को भी देखना, इन Question paper को भी देखना दो हज़ार उन्नीस से लेकर दो हज़ार बाईस तक के, तो आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छे से होगी। नेक्स्ट क्या है, what do you mean by the store. Store से आप क्या समझते हैं and non store based format से आप क्या समझते हैं। In what way store based format are different from the non store based format. ये कह रहे हैं कि किस बेस पर नॉन स्टोर जो बेसमेंट होता है और जो स्टोर बेसमेंट होता है, दोनों एक दूसरे से कैसे डिफ्रेंशिएट करते हैं, कैसे एक दूसरे से अलग है, वो बताना है, उनके बीच में अंतर बताना है, डिफ्रेंशिएट करना है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, what are the reason for the growth of the Indian retail sector. ये कह रहा है कि, अ, जो इंडिया के अंदर जो रिटेल सेक्टर की ग्रोथ हो रही है उसके रीजन बताने हैं, कारण बताने हैं, उसको एक्सप्लेन करना है। What are the future challenges for this sector, क्या क्या फ्यूचर चैलेंजेस है इस सेक्टर के अंदर। देखो यहाँ पर ना एक क्वेश्चन इस तरह से बनकर आ सकता है कि प्रेजेंट में क्या क्या पॉलिसी लेके आ रहे हैं for growth of the retail sector, इस तरह से भी क्वेश्चन बनकर आ सकता है। मैं आपको बता रही हूँ जो क्वेश्चन है ना, Question paper किस लिए हेल्प प्रोवाइड कर रहा है, आपको ये बताएगा कि किस तरह से पेपर की टफनेस रहने वाली है, क्या यूनिवर्सिटी का पैटर्न रहने वाला है, किस तरह से अपनी स्ट्रेटेजी को आप इंप्रूव कर सकते हो। अब यहाँ पे देखो पंद्रह पंद्रह नंबर में क्वेश्चन आए हुए हैं, तो इसके अंदर आपको इंट्रोडक्शन लिखना है जी, मीनिंग लिखना है जी, डेफिनेशन कहीं है तो आप उसके अंदर डेफिनेशन भी इंक्लूड कर देना, ठीक है। मेन कंटेंट पूछा हुआ है, यहाँ पर रीजन पूछा हुआ है और फॉर चैलेंजेस पूछे हुए हैं, तो दोनों पॉइंटों को सात से आठ पॉइंट इसके लिख देना और सात से आठ पॉइंट यहाँ पर इसके लिख देना, देन उसके बाद कंक्लूजन लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, इंट्रोडक्शन के अंदर जो लेंथ है वो बढ़ जाएगी, स्ट्रेंथ है जो बढ़ जाएगी, पाँच से सात लाइनों की हो जाएगी या फिर सर पाँच से दस लाइनों की हो जाएगी, तो लेंथ बढ़ जाएगी कम से कम standing four page, standing four page, खड़े ऐसे चार पेज, ऐसे एक, ऐसे नहीं, एक दो तीन चार, ऐसे चार पेज आपको भर के आने हैं, वो भी पंद्रह पंद्रह नंबर वालों में। और जो ये पांच पांच नंबर के कम से कम डेढ़ पेज, डेढ़ पेज समझ रहे हैं, एक और आधा, ठीक है। इस तरह से आप पेपर को अटेम्प्ट करोगे तो उम्मीद है आप अच्छे, अच्छा स्कोर कर पाएंगे। नेक्स्ट है fifth question, how information technology is helpful in the making the retail effective. कैसे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी आईटी सेक्टर जो है बहुत हेल्पफुल प्रोवाइड कर रहा है, हेल्प प्रोवाइड कर रहा है किसको, रिटेलिंग को, किस चीज़ के लिए, इफेक्टिवनेस बनाने के लिए, बहुत अच्छे से अपने आप को इंप्रूव करने के लिए आईटी सेक्टर किस तरह से योगदान प्रोवाइड कर रहा है वो बताना है आपको। नेक्स्ट है sixth question, what do you mean by the retailing strategy. Retailing strategy क्या है वो एक्सप्लेन करना है। Explain the objective of the retailing strategy. Retailing strategy के ऑब्जेक्टिव बताने हैं, क्यों हम स्ट्रेटेजी बनाते हैं और उसका फायदा क्या बन-, मिलता है आपको, उद्देश्य क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है define the store management. Store के अंदर जब हम मैनेजमेंट करते हैं उसके बारे में एक्सप्लेन करना है। एक्सप्लेन इट्स फंक्शन, उसके फंक्शन को भी एक्सप्लेन करना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, हिंदी वाले बच्चे भी देख लीजिए बच्चे, मैंने आपको सब कुछ एक्सप्लेन कर दिया है, कैसे आप टाइम को मैनेजमेंट करोगे, ठीक है, कितने कितने शीटें फिल करनी है, किस तरह से लिखना है, तीनों चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। टाइम एक वॉच लेके जरूर जाना है आपको एग्जाम के अंदर, वॉच को बिल्कुल ध्यान से ऐसे टाइम बिल्कुल ऐसे देखना है कि कितना टाइम मुझे किसके ऊपर लग रहा है। अगर किसी क्वेश्चन के ऊपर ज्यादा टाइम लग रहा है ना तो उसके यूटिलाइजेशन नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर कर देना है, मतलब उसके अंदर नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर स्पीड आपको बढ़ा देनी है जिससे कि उस टाइम को कवर अप कर सको, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, एट्थ क्वेश्चन है, define the organisation structure in a retail. Organisation structure क्या है रिटेल के अंदर, explain the process of the setting up retail organisation. Setting up कैसे करते हैं उसकी प्रोसेस को एक्सप्लेन करना है। नेक्स्ट है एफडीआई, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट क्या है इन अ रिटेल, गुड और bad for a country, explain in detail. ये जो चैप्टर है मैं ऑलरेडी करवा चुकी हूँ, पहले बहुत एक दो साल पहले करवाया था मैंने ये चैप्टर। एफडीआई की बहुत अच्छे से मैंने एक्सप्लेन किया था, बुक के अंदर से ही करवाया था, आपकी बुक के अंदर जैसा था वैसा ही मैंने आपको करवाया था। और आईटी के ऊपर भी मैंने वीडियो बनाई है, मतलब कि रिटेल वाले चैप्टर, रिटेल का जो सिलेबस है तीन से चार चैप्टर मैं करवा चुकी हूँ, ठीक है। तो 2022 के Question paper को देखना, 2021 के Question paper को देखना, फिर 2020 के देखना, देखना fifty, forty two fifty percent जो आपके जो Question paper है, क्वेश्चन जो है मैच हो रहेंगे। और इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के पास शेयर करो, क्योंकि ये जो चैनल का मोटिव है, हमारी पूरी टीम का मोटिव यही है कि आप सभी बच्चों को हेल्प मिल जाए, ठीक है। Thank you for watching this video, have a nice day, all the very best for your exam.